हेलो एब्रिवन वेलकम टू कुईन नमकीन आज एक और नहीं रेसेपी लाई हूँ आज हम बनाएंगे पालक पनी पालक पनी बनाने के लिए आपको दो गटी पालक चाहिए दो गटी पालक आप अच्छे से एक किसी टोकरी में निकाल लें उसके पत्ते अलग कर लें पत्तों को साफ कर लें टोकरी में करना या किसी एक छनी में लेना जिससे उसकी अच्छे से सारी मिट्टी निकल जाए बि एक्स्ट्रा उसकी डंडी आपको काटने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी, कोई भी उसमें किरक नहीं रहने चाहिए, अब हमने लिया है, प्रेस्टीज क्लिप उन पालक पनीर बनाने के लिए, ये 5 लिटर कपासिटी कुकर है मेरा, कुकर विद कडाई, ये इसका लॉक है रोटेशन लॉक, ये बहुत ही है, आप देखिए, ये 5 लिटर कपासिटी, प्रेस्टीज क्लिप उन, ये इंडक्शन बेस है, आप इसे इंडक्शन पे भी यूज कर सकते हैं, ये प्रेस्टीज का उपर लॉक है, लेफ्ट और राइट करने से इसका लॉक और अनलॉक हो जाएगा, ये देख सकते हैं, साइज में उसके रिंस, ठीक है, ये लॉक टेस्ट आइए, नो ओपन, और ये ओपन हो जाएगा, बहुत ही है और बहुत ही अच्छा है, इसके दो कवर्स हैं उपर के, दूसरा का ट्रांस्परेंट लेड है, वो आजा कढ़ाई आप उसे तुकर में उबालेंगे, गैस अन करें, आधी कर्ची पानी डालना है, जादा नहीं क्योंकि पालक अपना भी पानी छोड़ती है, ठीक है, और इसमें कुछ डालनी की जरूरत नहीं है, आपको, एक सीटी आने पे गैस को बंद कर देना है, गैस बंद कर दें, और जब उसक सीरी के बाद गैस बंद करतें, और उसका वेट करें स्टेम निकलने का, जैसे ही स्टेम निकले, आप देख सकते हैं, उसका कुकर का धकन खोल लीजिए, गैस नीचे से बंद हो नी चाहिए, अब नीचे पालक देखिए, आपकी अच्छे से गल चुकी है, अब इसको ठंड अब आति बंद बनेगे, इसका मसाला बनेगा, उसमें वो सारा पानी यूज़ हो जाएगा, अब आप बुलक को छनी में निकाल ले, अब देखें के, उसका जो सारा पानी है, ,"पॉलक कर दोकी तड़का बनाएंगे", तड़का बनाने के लिए आपको एक अध्रक चार से पांच आपको लसन की कलियां, दो सुखी लाल मिर्चे, आधा बरी कटा प्यास और दो टमाटर प्रेस्टीज क्लिपॉन लेंगे हम, उसमें हम दो चमज घीडा लेंगे, दो से धाई चमज डाल सकते हैं, बाकी सारे मसाले डालके उसे भून लें अच्छे से, अच्छे से भूनना है, चलाईए कर्ची नीचे ना लगे, ठीक है, जब नीचे सारा मसाला भून जाए, प्या पालक का बरतन को अगाल लें, टमाटर वेस्ट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी, वह अगाल के आप उसको यूज करिए, कोई भी चीज हमने वेस्ट नहीं करनी, चेक है, ना टमाटर ना कुछ, आप देखिए, आपका जार बिल्कुल साफ हो जाएगा, अब कर्ची चला कोई मसाला और डालने की जरूरत नहीं है, उससे पालक का स्वाद खतम हो जाएगा, पालक में अपना ही स्वाद होना चाहिए, ठीक है, अच्छे से चलाएगे, जब टमाटर ड्राई हो जाएगा, उसके बाद हम अपनी पालक टालेंगे, पालक पीसने के बाद उसको आप उसमें कोई भी डंडल नहीं रहना चाहिए, सारे पत्ते अच्छे से क्रश हो जाएगे, बढ़िया पेस बननी चाहिए, ठीक है, उबालते समय आपने सिरफ कुकर में पालक टालनी है, और कुछ नहीं डालना, इस से देखे पालक का कलर बहुत ही बढ़िया रहता है, और उ चेक करके पालक में कोई रंडल नहीं होना चाहिए, और जो जार में बची पालक है, उसको वही पालक का पानी लेंगे, और उसे अगहाल लेंगे, पालक को, ठीक है, पानी से अगहाल के उस बरतन को पालक को यूज़ करिए, अब डालेंगे, आप नमाक, अच्छे से करने जाए, क्योंकि जब पालक पकती है, तो चीटे आती है, यह चीटे आपके ऊपर नहीं आएंगे, वह पालक जो चीटे आएंगे, वह सारी कुकर की वॉल्स पर लगेंगी, आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं होगा, और अगर जादा चीटे आए, तो आप एक कवर इसक पालक को चलाएं, उसके बार पनीर कर लेते हैं, अच्छे से पीसिस करने हैं, कोई सी भी आप शेपने हैं, जैसे आपको पसंद हैं, मैंने क्यूबस में रखा हैं, फुल गैस कर दे, दो मिनट के लिए पनीर को पकाना है, वरना जादा पका होगे तो पनीर आपका हार्ड हो पालक हमारी पक चुकी है, तो दो मिनट के लिए बस वनीर को सॉफ्ट रख करना है कि इस फ्लेवर आज़े उसमें, पानी बहुत ही बढ़ी हमारा हो चुका है, जादा भी नहीं सुकाना, क्योंकि उसका जूस खतम हो जाएगा, तो अब आपको गैस बन करने, ना रेडी त सॉफ, थैंक यू फो वाचिंग मैं वेडियो, सब्सक्राइब मैं चानल, शेर मां वेडियो विट यू फ्रेंज इन फामली, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलेगा, थैंक यू